दोस्तों, आमिर खान की माने तो उन्नीस सौ सत्तासी की cult Bollywood movie Mister India में काम करना चाहते थे, लेकिन फ़िल्म के चीफ असिस्टेंट डायरेक्टर को उनका कार से वहाँ पहुँचना अच्छा नहीं लगा और उन्होंने उन्हें काम देने से इनकार कर दिया। आमिर ने एक इंटरव्यू में इस बात का खुलासा किया है, जिसके मुताबिक जहाँ उनके फैमिली मेंबर्स उनकी फ़िल्मों में एंट्री पर डिस्कशन कर रहे थे, वहीं वे खुद शेखर कपूर के साथ काम करने का मन बना चुके थे। आमिर खान ने बताया कि वे शेखर कपूर का फ़र्स्ट असिस्टेंट डायरेक्टर बनकर उनसे काफ़ी कुछ सीखना चाहते थे, लेकिन उस वक्त उनकी चीफ असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम कर रहे सतीश कौशिक ने उन्हें सेलेक्ट नहीं किया। दिए गए इंटरव्यू में आमिर खान ने बताया कि मैं गया और शेखर कपूर से मिला, क्योंकि वो मेरे पसंदीदा डायरेक्टर्स में से एक थे। मैंने उनसे कहा कि उनके साथ असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर मैं काम करना चाहता हूँ। उस वक्त सतीश कौशिक उनके चीफ असिस्टेंट डायरेक्टर थे। मैं उनसे मिला और उन्हें अपना पेपर वर्क दिखाया कि मैंने क्या किया है, मुझे कितना कुछ आता है और वो मुझसे बहुत इम्प्रेस हुए, क्योंकि उस वक्त इंडस्ट्री में कोई पेपर वर्क नहीं करता था और ना ही सतीश करता था। आमिर खान ने आगे कहा कि वे इम्प्रेस हुए क्योंकि मैं अपने पेपर वर्क को लेकर बहुत सतर्क था। मुझे लगा कि मुझे देश के सबसे अच्छे असिस्टेंट डायरेक्टर्स में से एक होना चाहिए। आज भी मैं काफ़ी अच्छा असिस्टेंट डायरेक्टर हूँ। एक एक्टर होने से भी कहीं बेहतर। मैं सेट पर कंट्रोल करने और प्लानिंग करने में शानदार हूँ, लेकिन मुझे वो जॉब नहीं मिली। आमिर खान ने जॉब ना मिलने का कारण बताते हुए कहा, बाद में सतीश ने मुझे बताया कि जब तू आया था मुझसे मिलने मीटिंग के लिए तो तू गाड़ी चला कर आया था और मेरे पास गाड़ी नहीं थी। मुझे लगा जिस जूनियर को हायर करूँगा उसके पास गाड़ी है। आमिर ने सतीश को सफ़ाई दी थी कि उनके पास अपनी कार नहीं थी, उन्हें वो मुश्किल कार ड्राइव करने के लिए दी जाती थी। उस दिन उन्हें कार दी गई थी क्योंकि वे किसी और के काम के लिए जा रहे थे। फिर आमिर ने कहा, मैंने सतीश से कहा कि ज़िंदगी भर बस ट्रेन में घुमा हूँ और पैदल आया हूँ, वो गाड़ी मेरी नहीं है, मैं काम से लाया था। किसी को कुछ काम था तो मुझे बोला गया था कि गाड़ी ले जाओ और ये काम कर कर आओ। तो वो गाड़ी में ड्राइवर की तरह चला रहा था भाई, और क्योंकि मैं तुझसे मिलने आ रहा था तो मैं गाड़ी में था, पर मेरे पास गाड़ी नहीं थी, तो उसने मुझे मिस्टर इंडिया में नहीं लिया। मिस्टर इंडिया मासूम के बाद शेखर कपूर की बतौर डायरेक्टर दूसरी फ़िल्म थी। फ़िल्म में अनिल कपूर, श्रीदेवी और अमरीश पुरी ने मुख्य किरदार निभाए थे। इस फ़िल्म में सतीश कौशिक ने कैलेंडर का किरदार निभाया था, जो बच्चों की देखभाल का काम करता था। तो दोस्तों, आमिर खान की इस छोटी सी वजह से मिस्टर इंडिया के बाहर होने के बारे में आपका क्या कहना है, हमें comment सेक्शन में comment करके ज़रूर बताएँ। और साथ ही इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।